इसमें जो मैं ने उबसर्व किया उसमें मैं स्लेक्ट हो चुका हूँ चैट प्रोसेस में तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे कैसे आपको इंटर्यू देना है फर्स्ट आफ ऑफ जो भी आपको फ्रेंड वगर है जो भी वहाँ पे स्काम करता है पहले लिंक ले लिए फिर उसके रिंग से आप जाके फॉर्म बढ़ती जी फिर उसके बाद एक एप इंस्टोल करना पड़ता है उसमें mcat का आपको एक्जाम देना होता है mcat का एक्जाम देने के बाद आपके 24 गंटे के अंदर या दस बारा घंटे के अंदर अंदर कॉल आ जाती है कॉल आने के बाद वो कॉल आने के बाद वो आपको बुलाते हैं आपको डे देता है कि इस दिन आपको आना है टैमिंग हो गएरा सब बता देते हैं उसमें उसके बाद आपको हमाँ पर जाना होता है जाने के बाद वो आपको डोकुमेंट्स पक्राइड करने होगे जैसे अब ने रेजियू में हो गया रेजियू में और एक और चीज़ होती है वो है आपका कॉविट का सर्टिफिकेट वो देने के बाद वो आपको महाँ पर जानो अगर वोकिंग इंटर्वी होगा आपका महाँ पर जाके आपको सब्सक्राइडर बिठाएंगे आपका रेजियू में लेंगे रेजियू में लेने के बाद वो आपको बिठाएंगे उसकाद आपको अंदर बोलाएंगे तो आपके इंट्रिवी लिया जाएगा तो पहले तो दो बंदे इंट्रिवी लियते हैं आपसे पूसते हैं सेलरी वगर अब डिसकस करते हैं Are you okay with the salary? So आप बोलेंगे हाँ मैं okay हूँ उसके बाद आपको next interview के लिए बोले आता है वो होता है personal interview Personal interview से पहले आपको ब्रीफिंग की जाती है यह आपको जो जो बोलना है कि और you okay with the salary and all आपको परसनल इंट्रिवी में बताना होता है कि हाँ मैं okay अपनी salary से अपने प्रोसेस से ओक हूँ I am ready with my night shift also I am will come in the rotational shift also After that आपको महाँ पे बताया जाता है फिर आपको English में बात करने होते है PI में परसनल इंट्रिवी में English में आपने बात करी है उसनते अगर वो आपकी बात से satisfy है तो आपको आगे proceed करेंगे proceed करने के बाद आप select हो जाते है और in between PI and interview मतलब जो दो बंदे इंट्रिवी तो PI के बीच में एक ओर राउंड होता है वो email पर आता है आपको mail आता है उसमें आपको system होता है उसके अंदर आपको थोड़ा MCAT के exam देना होता है आपको online आपको देने के बाद फिर आपको PI होता है PI में आप select हो गए मतलब select हो company में आप आ सकता हो फिर आपको select कर लेंगे फिर आपको training के जो भी date वगरा mail पाज़ेगा call वगरा आ जाएगी आप selected हो यही इस process होता है मैं तो select हो चुका हूँ तो मैं कुछ मेरे सज्व experience हो मैं आपको बता दिया यह सब होता है concentrics के interview में although I found it very good और हाँ सबसे main चीज़ यह है वो लोग आपको cap provide करेंगे आपके घर तक अगर आपका area उस zone में आता है उनके zone में आता है तो like जो भी आपका area है उसको आप cap provide करेंगे और in case अगर आपको cap नहीं चीए आप खुद जा सकते हो तो आपको convenience के चार हजार पर और मिलते है अगर आप cap बोलोगा में cap नहीं चीए हम खुद से आजाएंगे तो आपको चार हजार पर देंगे convenience के और यही था बाकी जो salary है ऐधा फ्रेशर उन्होंने मेरे को salary बताई है वो बताई है वो 14.5,000 साड़े 14,000 पर like incentives and all अगर आप अच्छा काम करते है तो आपको incentive मिलते है तीम में नहीं करते हैं ऐसा fresher की बात कर रहा हूँ मैं आपको incentive मिलते है और उसके बाउद आपको cap फैसलिटी तो मिलती है और अगर वन सेड़ अगर आपको cap मिले तो वो second side से अगर आपको फैसलिटी तो आपको फैसलिटी तो आपको उस महीने में पच्छे सोर पे मिलते है एक महीने के लिए अलग से आपको से जा सेकें तो according to me in my suggestion Concentrix is very decent company it is a multinational company so definitely you can start your career with the Concentrix I found it very good company very good company and the meal is also cheap so you can buy the meal it's so delicious I also eat there so it's delicious you find it you will satisfy the company the thing is that it's a night process if you're comfortable with the night process you definitely join the Concentrix as a fresher also so thank you so much so you should visit in the Concentrix it's a good company okay all the way to all of you